और चुहे साझेदारी में Brathers Grimm की एक और आनंददायक कहानी दो वसम्भावित सहयोगियों एक बिल्ली और एक चुहा जो चाला की सहयोग और धोखे की कहानी है कहानी एक बिल्ली और चुहे द्वारा एक साथ रहने और एक साजा घर साजा करने का निर्नए लेने से शुरू होती है वे अपने घर को और अधिक सम्रिधा बनाने के लिए एक चतुर योजना तयार करते हैं बिल्ली भोजन पकड़ने के लिए अपनी चपलता और शिकार कोशल का उप्योग करती है जबकि चुहा घर में रहकर घरेलू कारियों का समर्पन करता है उनका साजहदारी सुझाव है और वे अपने साजहदारी के परिनामस्वरूप फलों का आनन्द लेते हैं एक दिन बिल्ली और चुहे को चच में चरबी के एक बरतन के भंदार के बारे में पता चलता है और बिल्ली उसे हासल करने की योजना का प्रस्ताव रखती है बिल्ली चच टावपर चच जाएगी और चरबी का बरतन ले आएगी जिसका वे दोनों आनंद ले सकते हैं हालांकि चुहा विजय के क्षण में बिल्ली द्वारा उसे भूर जाने की संभावना के बारे में चिंता व्यक्त करता है बिल्ली इस डर को खारिज करती है और चुहे को उनकी दोस्ती का आश्वासन देती है बिल्ली के वादे के अनुरूप वो सफलता पूर्वक चच से वसा का बरतन वापस ले लेती है फिर भी घटनाओं के एक चौकाने वाले मोड में जैसे ही वो नीचे आती है वो अपनी शिकारी प्रवरिती के प्रलोभन का शिकार हो जाती है और चुहे के हिस्से की चरबी खा जाती है चुहा अपने साथी का बेसबरी से इंतजार कर रहा है उससे धोखे का सामना करना पड़ा ये कहानी विश्वास और विश्वास घात के परिनामों के बारे में एक नैतिक शिक्षा देती है ये दूसरों की इमानदारी में अंध विश्वास रखने के खिलाफ चेतावनी देता है खास कर उन लोगों को जिनके परस पर विरोधी हित हो सकते है चुहे के विश्वास के प्रती बिल्ली का विश्वासघात, विश्वासघात की संभावना के बारे में एक सावधान कहानी के रूप में कार्य करता है, तब भी जब गठबंधन पारस पर एक रूप से लाबप्रद लगते हैं साजहेदारी में बिल्ली और चुहे एक संक्षिप लेकिन प्रभावशाली कथा है जो विश्वास, वफादारी और साजहेदारी की नाजुकता जैसे विशयों की खोज के माध्यम से प्रतिध्वनित होती है ब्रदर्स ग्रिम उनके शैली में एक कहानी प्रस्तुत करते हैं जो पीडी दर पीडी प्रासंगिक बनी रहती है जो मानव या पशु, संबंधों की जटिलताओं और किसी के सहयोगियों को बुद्धिमानी से चुनने के महत्व के बारे में मूल्यवान सबक सिखाती है